अस्सलाम फ्रेंड, मैं Farzana Memon आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ मसालेदार चटपटी सी कलेजी की रेसिपी। कलेजी जो अक्सर बनाते हैं तो सख्त हो जाती है, कड़क होती है या फिर कलेजी के अंदर से हींक आ रही होती है। तो इन सब चीज़ के आपको टिप बताऊंगी कि किस तरीके से आपने इस कलेजी को बनाना है जो नरम और मुलायम रहेगी और डालते के साथ मुंह में घुल हो जाएगी और इसमें से कोई हींक नहीं आएगी। तो इसको धोने का क्या तरीका है, तो चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। यहाँ पर जो है देखें, मैंने कलेजी ले ली, कलेजी की छोटी छोटी बोटियाँ कर ली थी और ऐसे अच्छी तरीके से मैंने धो लिया। अब इसके अंदर दो चम्मच भरकर आपने अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है कलेजी को, और आपने इसे ढककर आधे घंटे के लिए रख देना है। यहाँ पर देखें आधा घंटा हो चुका है, कलेजी अपना कलर चेंज कर चुकी है। यहाँ पर अब मैंने इसे अच्छी तरीके से धो लिया था, लहसुन को निकाल लिया, हींग इसमें से ख़त्म हो गई। तो यहाँ पर हम डाल देते हैं इसके अंदर मसाले। मसालों में मैं डाला हल्दी,
कुटा हुआ भुना हुआ ज़ीरा, कुटा हुआ भुना हुआ धनिया,
पिसा हुआ पिसी हुई काली मिर्च और डाल दिया इसके अंदर टिक्का मसाले की चमचियाँ दो भरकर और कटर मिर्च। इन सारे मसालों को मिक्स किया है और इसे हमने थोड़ी देर के लिए रख दिया। यहाँ पर डाल दिया एक चमचा ऑयल का, इसके अंदर भर के डाल दिया लहसुन का पेस्ट। लहसुन को हमें अच्छी तरीके से भूनना है, इसे जलाना नहीं है। बस देखिए लहसुन जो है भून चुका है तो इसके अंदर हम शामिल कर देंगे कलेजी। कलेजी को आपने शामिल करना है, करके इसे अच्छी तरीके से इस लहसुन के साथ आपने इसे भून लेना है। आपको पता है ये कलेजी जो है ना बहुत ही जल्दी से तैयार होने वाली है। तो यहाँ पर जो है इसमें मैंने थोड़ा सा पानी शामिल करना है, बहुत ज़्यादा पानी हम नहीं डालेंगे और इसे ढक कर थोड़ी देर के लिए रख देंगे। वाह, अब खोल के देखते हैं, माशाल्लाह इसकी इतनी मज़ेदार खुशबू आ रही है कि मैं आपको बता नहीं सकती। यहाँ पर मैंने दो अदद हरी मिर्चें ली थी जो काट लिए और वो मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया। इसके साथ ही शामिल कर दिया हरा धनिया। और ये रेसिपी अभी भी हमारी मुकम्मल नहीं हुई है, आपने इस रेसिपी को पूरा देखना है कि इस रेसिपी में क्या टिप्स हमने बाकी छोड़ा हुआ है जो आप करेंगे आगे जाके। तो कलेजी हमारी गल चुकी है मक्खन की तरह। अब इसमें हम शामिल करेंगे नमक। नमक हमने कहीं पर भी नहीं शामिल किया था, इसकी वजह ये थी कि कलेजी में अगर आप शुरू से नमक डालेंगे तो आपकी कलेजी जो है सख्त हो जाएगी, कड़क हो जाएगी। मज़ेदार सी मसालेदार हमारी भुनी हुई कटाकट कलेजी जो है तैयार हो चुकी।
आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ मलाई बोटी की रेसिपी जो बहुत ही मज़ेदार बनती है और बाहर के जैसी आप घर के अंदर बनाएं और घर वालों को खिलाकर घर वालों का दिल जीत लेंगे। तो चलते हैं हम इसकी रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पर मैंने ले लिया आधा किलो गोश्त और गोश्त की मैंने छोटी छोटी बोटियाँ कर ली थी, इसे धो लिया था और इसके अंदर मैंने शामिल कर दिए दो चम्मच प्याज के जो मैंने पीस लिया था। और इसके साथ ही मैं शामिल कर दूँ इसके अंदर पिसा हुआ खोपरा, बादाम, काजू और जो धनिया होता है ना वो भी भुना हुआ और कुटा हुआ है। इन सब चीज़ों को मैंने पीस के तैयार करके रखा हुआ था और दो चम्मच मैंने भर के अंदर इसके अंदर शामिल कर दिया है। ये ऑप्शन है, अगर आपके घर में है तो आप डाल दीजिए, अगर नहीं हो तो आप ना डालिएगा। इसके अंदर मैंने शामिल किया है एक पाव दही, आधा किलो गोश्त है, एक पाव दही है। इसके साथ ही मैंने एक चम्मच भरकर दखनी मिर्च, मत यानी कि एक तो काली मिर्च होती है, ये मैंने इसके अंदर शामिल की है दखनी मिर्च, सफ़ेद मिर्च, सफ़ेद मिर्च होती है वो एक चम्मच मैंने भर कर डाला है। एक पाव मैंने इसके अंदर दही डाल दिया है। इन चीज़ों को मैं अच्छी तरीके से मसाला लगाऊंगी। इसके साथ ही मैं शामिल कर दूंगी इसके अंदर एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके अंदर कोई ज़्यादा मसाले नहीं जाते, बहुत कम मसाले डालते हैं। अगर आप लोग के पास पिसा हुआ पपीता है तो आप कच्चा पपीता डाल दीजिए। मेरे पास पपीता नहीं है तो मैं इसके अंदर शामिल करूँगी कचरी पाउडर। और कचरी पाउडर भी अगर नहीं है तो आप इसके अंदर शामिल कर दीजिए बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर भी आप शामिल करेंगे तो आपका गोश्त अच्छी तरीके से गल जाएगा। बस ये चीज़ें आप शामिल करें और सारे गोश्त को मिक्स कर दीजिए। और अगर आपके पास टाइम है तो इसे आप एक घंटे के लिए लगा कर रख दीजिए। मेरे पास टाइम नहीं है इसलिए मैं रखूँगी नहीं, मैं उसी टाइम इसे बना लूँगी। तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया है डेढ़ गिलास पानी का और दो चमचे मैंने भर कर डाल दिया इसके अंदर ऑयल। और मैं बना रही हूँ प्रेशर कुकर के अंदर, तो ये 20 से 25 मिनट के अंदर तैयार हो जाएगा। यहाँ पर मैंने चूल्हे को जला दिया है और प्रेशर कुकर को मैं ढक्कन लगा दूंगी और सीटी लगाने के बाद इसके अंदर मैं इसको 25 मिनट के अंदर खोल कर देख लूँगी। एक एहतियात की बात आपको और बता दूं कि आपने कुकर में अगर बनाना है तो कुकर का आपको बहुत एहतियात करना है। देखिए मैं बार बार बताती हूँ आप लोगों को कि कुकर को आपने चूल्हा बंद करने के बाद खोलना नहीं है, आपने अच्छी तरीके से इसे ठंडा होने देना है, कुकर की सीटी को हटा देना है। इसके बाद आपने जो है प्रेशर कुकर को खोलना है। इसके अंदर बहुत प्रेशर होता है, कुकर फटने का खतरा होता है। तो यहाँ पर मैंने कुकर को ठंडा कर लिया था, इसे मैंने कुकर को खोला है और मैंने देखा है तो आपने देखा, आपको दिखाया मैंने कि गोश्त गल चुका है। अब मैंने इसे फ्राई पैन के अंदर निकाल लिया है ताकि जो इसके अंदर जो पानी रह गया है ना वो खुश्क हो जाए। अब देखिए पानी जो खुश्क हो चुका है तो अब मैं इसके अंदर क्रीम शामिल करूँगी। क्रीम है पैकेट वाली जो इसके अंदर है 200 ग्राम। अब मैंने 200 ग्राम पूरी नहीं डाली है, थोड़ी मैंने इसके अंदर बचा ली है, जो मैं आप लोग को आगे जाके बताऊंगी कि ये मैं इसे कहाँ पर इस्तेमाल करूँगी। तो देखें अभी मज़ेदार सी मेरी मलाई बोटी तैयार हो चुकी है और इतनी मज़े की खुशबू आ रही है। देखा आपने कि कितनी हमने इसमें कम आइटम डाले हैं ना, ये बहुत ही मज़ेदार बनती है, बिल्कुल बाज़ार जैसी, जैसे आप रेस्टोरेंट में लेके मलाई बोटी खाते हैं ना, उससे भी अच्छा जायका आप घर के अंदर तैयार कर सकते हैं। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी के बटन को ऑल पे जाके सेट कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली तमाम रेसिपीज़ आपको बआसानी से देखने को मिल सके। तो यहाँ पर जो है मलाई बोटी को सर्व करती हूँ और निकाल लेती हूँ, और जो मलाई मेरे पास रखी हुई है उस मलाई को मैं ऊपर से सर्व करते वक्त डालूंगी। तो आप देखिए मैं ऊपर से डाल दिया इसके ऊपर, और थोड़ी सी मैं इसके ऊपर वाइट दखनी मिर्च है ना, वो भी थोड़ी सी ऊपर से छिड़क दूंगी। तो इस तरीके से इसकी खूबसूरती और बढ़ जाएगी। और गर्मा गर्म इसे हम चपाती के साथ सर्व करेंगे। आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ धमाकेदार रेसिपी चटखारा बोटी की, जो बहुत ही मज़ेदार बनती है और जो खाएगा आपकी तारीफ़ करे बगैर नहीं रहेगा। तो चलते हैं हम इस रेसिपी को बनाने के लिए। यहाँ पर मैंने ले लिया, आप लोग बीफ से भी बना सकते हैं और बना इसे आप चिकन से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने दरमियानी दरमियानी इसकी बोटियाँ कर ली थी, बहुत छोटी नहीं की, बहुत बड़ी भी नहीं की, बस दरमियानी कर लेनी है आपने। बीफ जो है ना ये मेरा आधा किलो है, इसके साथ ही मैंने ले ली है, समझ लें एक अदद बड़ी अदद प्याज ले ली थी, उसे मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। इसके साथ ही मैंने शामिल कर दिया इसमें एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, इसके साथ ही शामिल किया है बस नमक। नमक आप अपने हिसाब से ही डालिएगा। बस इन तीन चीज़ों को हमें मिक्स कर देना है और हमें इसके अंदर कोई चीज़ नहीं डालेंगे। इन तीनों चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो ये मिक्स हो चुका है, अब इसे मैं डाल देती हूँ प्रेशर कुकर में। अगर आप लोग घर में प्रेशर कुकर नहीं है तो आप लोग इसे पतीली में भी बना सकते हैं। सिर्फ पतीली में ये होगा कि गोश्त गलने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा और प्रेशर कुकर में 20 मिनट में गल जाएगा। तो यहाँ पर जो है मैं इसके अंदर डेढ़ गिलास पानी शामिल करूँगी और ढक्कन ढककर इस पर सीटी लगा दूँगी और सीटी बजने के बाद इसे मैं 20 मिनट तक पकने दूँगी। तो यहाँ पर जो है 20 मिनट हो चुके थे, मैंने इसे निकाल लिया और इसे मैंने ठंडा कर लिया। आपको दिखा देती हूँ। देखें आप बोटी पे कितने अच्छे से मसाला लग चुका है, हमारा गोश्त जो अच्छे से गल चुका है, सिर्फ 20 मिनट पका है। अब इसके अंदर मैं बाकी के मसाले शामिल करूँगी। यहाँ पर शामिल कर दिया मैंने हरी मिर्च पिसी हुई, थोड़ी सी इमली का गूदा है, क्योंकि ये चटखारा बोटी है ना, तो चटखारा बोटी में ये चीज़ें डालना ज़रूरी है। ये है जो बारीक वाली मिर्चें आती है ना, लंबी वाली सूखी रेड वाली, वो है। इसको मैंने पीस लिया था और ये दो अदद आपको दिखाने के लिए रखी थी। ये भी मैंने इसके अंदर डाल दिया। इसके साथ ही मैंने शामिल किए भुना हुआ कुटा हुआ साबुत धनिया, कटर मिर्च, हल्दी और डाल दिया इसके साथ ही काली मिर्चें। बस इन सारी चीज़ों को हमें बोटी पे मिक्स कर लेना है। अगर आप इसे रखना चाहते हैं तो ये मसाला लगाकर इसे आप एयर टाइट डब्बे में डी के अंदर रख दीजिए। आप एक से दो महीने तक इस बोटी को इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस वक्त आपको फ्राई करना हो ना, उस वक्त आप इसके अंदर कॉर्नफ्लावर शामिल करें। मैं इसके अंदर दो चम्मच कॉर्नफ्लावर शामिल करूँगी क्योंकि मुझे इसे अभी फ्राई करना है। अगर आपने फ्राई करना है तो आप अभी डाल लीजिए, अगर आपने फ्राई नहीं करना है, इसे आपने तैयार करके रख देना है, तो आप इसके अंदर फ्राई करते वक्त ये कॉर्नफ्लावर शामिल कीजिएगा। कॉर्नफ्लावर पहले से डाल के मत रखिएगा, नहीं तो ये पानी छोड़ देगा। बस यहाँ पर हमें ऑयल को गर्म कर लेना है और चटकारा बोटी को फ्राई कर लेना है। फ्राई करने का तरीका आपको फिर बता दूं कि फ्राई करते वक्त आपने देखें गोश्त ये गला हुआ है, इसलिए आपने बहुत ज़्यादा देर इसे नहीं पकाना है, इसे हमें सिर्फ गोल्डन कलर देना है। और आपने इसे बहुत तेज़ ऑयल में डालेंगे तो ये फ़ौरन ही लाल होके निकल आएंगी, तो लाल नहीं करना है, इसे हमें गोल्डन करना है, जिससे इसके अंदर कुरकुरापन आएगा ना, तो बहुत ही मज़े की लगेंगी ये खाते वक्त। और आपने डालते वक्त फ़ौरन ही इस पर आप चमचा हिलाएंगे ना तो इसकी कोटिंग हट जाएगी। तो आपने इसे बस मीडियम तेल पे इसे डालना है, मीडियम आंच पे ही, और हल्के हल्के तेल पे, बहुत हल्के तेल पे भी ना डालिएगा। अगर हल्के तेल पे डालेंगे तो बोटी जो है ना वो ऑयल पी लेगी। जिस वक्त आप बोटी तोड़ के खाएंगे ना तो इसमें से ऑयल निकल रहा होगा, तो आपको ये खाने में मज़ा नहीं आएगी। देखिए आप बोटी कितनी ये खुश्क बोटी जो होगी ना तो ये खाने में बहुत मज़ा आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पर कितना अच्छा सुनहरा सा कलर आ गया है ना बोटियों पे। बस यहाँ पर इसे हम निकाल लेंगे और जो बाकी मेरी बोटी रह गई है वो भी मैं फ्राई कर लेती हूँ। यहाँ पर इसे हम सर्व कर लेंगे और इसके, इसको, इसके लिए आप लोग जो है ग्रीन चटनी बना लीजिए, रायता बना लीजिए, आप लोग केचप के साथ, गर्मा गर्म चपाती के साथ, नान के साथ इस चटखारा बोटी को एंजॉय कीजिए। एक बार आपने बना लिया ना, यकीन जाने आपके घर वाले या मेहमान आपकी तारीफ़ करे बगैर नहीं रहेंगे, बहुत मज़े की लगती है। ऐसे ही आपने टी टाइम में खाना हो या मेहमान आ रहे हैं तो दावत पे बना लीजिए। देखें ये अंदर तक इसका मसाला लगा होगा और गोश्त की बोटी जो है ना रेशा रेशा हो जाएगी। देखिए कितने अच्छे से गल गई, इसमें कोई ऑयल नहीं निकल रहा, देख रहे हैं आप।
आज आप लोग के लिए लेके आए हूँ बकरा ईद की रेसिपी। बकरा ईद के अंदर जो है कलेजी होती है, गुर्दे होते हैं, दिल होते हैं, तो हम लोगों को बनाने में बड़ी सुस्ती हो रही होती है। तो आप लोगों को बिल्कुल मैं आसान और इजी तरीके से बताऊंगी कि ये गुर्दे और दिल जो है ना आपने आसान तरीके से इसकी कटाकट किस तरीके से बनाना है।
तो देखें ये दिल ले लिया मैंने और इसके टुकड़े आपने इस तरीके के चकोर चकोर टुकड़े आपने कर लेने। टुकड़े थोड़े थोड़े बड़े रखिएगा क्योंकि कटिंग के बाद, पकने के बाद है ना ये सुकड़ जाते हैं। अगर आप बिल्कुल छोटे टुकड़े कर देंगे तो पकने के बाद ये आपको बिल्कुल नज़र ही नहीं आएंगे, मसाले के अंदर मिक्स हो जाएंगे और ये गुम हो जाएंगे। बस आपने इतने बड़े बड़े इसके टुकड़े कर लेने। दो चमचे भरकर दही डालिए, इसके साथ ले लिए खुश्क मसाले, पिसी हुई लाल मिर्च, कटर मिर्च, पिसा हुआ धनिया, नमक, भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा, भुना हुआ कुटा हुआ धनिया, खुश्क मेथी, हल्दी, इन सारे मसालों को आपने शामिल कर देना है दही के अंदर। तो दो चमचे भरकर मैंने दही डाली है, इसके अंदर ये मसाले शामिल करेंगे, इसे कर लेंगे मिक्स। इसके अंदर आपने शामिल करना है थोड़ा सा पानी ताकि ये आपके मसाला जो है थोड़ा सा पतला होगा ना तो उसके ऊपर अपने गुर्दे और दिल मैंने बनाया है उसकी कटाकट बना रही, तो इसको मैंने इसके अंदर मसाले के अंदर सब चीज़ों को शामिल कर देना है। ये देखिए बस इसे शामिल करके आपके पास अगर टाइम है तो इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख दीजिए ढककर, ताकि अच्छी तरीके से इसके अंदर मसाला जब्त हो जाए। अब यहाँ पर मैंने रख दिया ऑयल को गरम। मैं जब तक इसके अंदर मसाला मिक्स कर रही हूँ तब तक अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी के बटन को ऑल पे जाके सेट कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली तमाम रेसिपीज़ आपको बआसानी देखने को मिल सके। तो यहाँ पर मैंने रख दिया ऑयल को गरम, इसके अंदर शामिल कर दिया एक चमचा भरकर लहसुन का, बड़ी वाली चम्मच। अब इसे बस आपने हल्का सा फ्राई करना है और इसके साथ ही इसके अंदर हमें मसाला लगे हुए गुर्दा और दिल को शामिल कर देना है। इसके अंदर थोड़ा पानी मैं और शामिल करूँगी ताकि ये पंद्रह बीस मिनट हमारा हल मीडियम आंच पर ढक कर ये पकता रहे। तो यहाँ पर इसे ढक्कन ढक कर पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम रख देंगे। तो वाह, ढक्कन खोल के देखा है तो देखें आप पंद्रह बीस मिनट हुए हैं और गुर्दा जो हमारा गल भी चुका है और मसाला भी देखें एक जान हो गया है ना। इसमें हमने कोई प्याज नहीं डाली और कोई मसाला नहीं डाला, सिर्फ घर के मसाले और हमने इसके अंदर शामिल किया दही। तो कितनी मज़ेदार सी हमारे दिल गुर्दा तैयार हो चुके हैं। अगर आप लोग को ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। आपका कमेंट और लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है, तो कमेंट और लाइक करना ना भूलिएगा।